वो एरिया है चतिसगड, ओडिशा और नौर्थ आंदर प्रदेश, दो साइक्लोन इंडिया तर्ट को पार किये हैं, कल दोपहर को यानि धाई वजे तक इसके लैंडफॉल होने के बाद ये धीरे धीरे वीग होने लगा और कल मीडनाइट को जैसे हमने प्रेडिट किया था, एक डिव डिप्रेशन में पुरिनत हो गया था, आज सुबे फर्दर विग होते हुए डिप्रेशन और आज फूर्नुन में एक वेल्मार्ट लोप्रेसर एरे में पुरिनत हो गया है, अभी ये नौर्थ हिस्ट दलेंगा न, और इसके आसपास जो साउथ शोतिसगड, पूर्थ कम हो गया है, अभी अगले 12-18 आवर्स में रेनफल जारी रहेगा, और कहीं कहीं आईसोलेटेड हेवी रेनफल हो सकता है, यानि 7 सेंटीमेटर शुरू करके 11 सेंटीमेटर तक वो एरिया है, चतिसगड, ओडिशा और नौर्थ आंदर प्रदेश, इसके अलाभा और कहां इसका कोई disastrous impact नहीं है, अभी हेवी रेनफल इसकी प्रभाब में और कहां होने बाला नहीं है, शाउथ अंदर प्रदेश अभी completely clear हो चका है, तेलेंगाना भी clear हो गया है, कोई हेवी रेनफल नहीं होने बाला है, तामिलड भी clear हो गया, वहां कोई हेवी रेनफल न पिलाल कोई वर्णिंग किसी भी राज्य में नहीं दी गई है उस एरिया की अभी सिर्फ साउथ ओडिशा साउथ चतिशकर्ड ओडिशा एंचतिशकर्ड आप बल सकते हैं और नॉर्थ अंदर प्रदेश इसके लिए वर्णिंग दिया गया वह है आईसोलेटेड हेवी इसके कोई डिजास्ट्र सिम्पाक नहीं होता है कितना स्ट्रॉंग था ये शादा प्रभावी था ये वाला सउक्लोन की स्ट्रॉंग अप इस साल की बात करें कि दो साउटिव इंडिया तर्टक पार किया है एक है साइक्व विफर जो मैंना में गुज्राट कोस्ट को पा का wind speed रहा 90 to 100 km per hour, costing to 100 to 100 km per hour. So therefore, ये cyclone का आप वो cyclone साथ compare कर सकते हैं, मगर intensity थोड़ी से काम था, compared to विपर जये.